हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। ये जो पेपर आप देख रहे हो अपने स्क्रीन पे, बिल्कुल ऐसा ही पेपर आपको देखने को मिलेगा आपके नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम में। तो इस वीडियो को बच्चों पूरा देखना, कंप्लीट देखना, एक एक सोल्यूशन मैं कराऊंगा, बहुत ही अच्छे से कराऊंगा। बिल्कुल आप बिल्कुल हैरत में हो जाओगे जब पेपर देखोगे अपने एग्जाम का। बिल्कुल इसी तरह का पेपर, इसी पैटर्न का पेपर, सब कुछ आप, आपको देखने को मिलने वाला है एग्जाम में। तो ये देखो सारी चीज़ें हमने मानसिक योग्यता से लेकर के, मैथमेटिक्स से लेकर के, इंग्लिश लैंग्वेज या फिर हिंदी लैंग्वेज, लैंग्वेज जो भी आप चूज़ कर रहे हो वो लैंग्वेज हमने इंक्लूड किया हुआ है। तो आप चाहे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो चाहे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो, आप दोनों के लिए हेल्पफुल है ये पेपर। तो आप जरूर से पूरा देखना बेटा, वीडियो को लास्ट तक देखना, आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल ये होने वाला है। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। देखो एकदम एग्जैक्टली वही पेपर है, आपको कुल मिलाकर के 80 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे एंड वो 100 नंबर के होंगे टोटल क्वेश्चन 100 नंबर के। 50 नंबर आपका होगा रीजनिंग का, 25 नंबर मैथमेटिक्स का एंड 25 नंबर आपका लैंग्वेज का होगा। कुल मिलाकर के आपको जो समय मिलेगा वो समय होगा दो घंटे का। आप यहाँ पे देखो समय जो लिखा हुआ है दो घंटे का समय आपको मिलेगा और मैक्सिमम मार्क्स जो होंगे वो 100 नंबर का ये पेपर होने वाला है आपका। स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले मेंटल एबिलिटी से भाग एक, यानी कि ऑड मैन आउट इसको बोलते हैं। ऑड मैन आउट कहने का मतलब हो गया वर्गीकरण, यानी कि भिन्न आकृतियों को आपको छांटना है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर वन में देखो क्या सबसे अलग आपको दिख रहा है। इसमें आप देखो बेटा कि बी सी एंड डी ये जो है ये क्या है, पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड है। ये भैया हथौड़ा है ना, तो ये सबसे अलग हो गया, सो इसीलिए ये वाला डिफरेंट ऑप्शन हो गया। इसमें अगर आप देखोगे ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टू में तो आप देखो बेटा A option, C option and D option, ये नेचर से संबंधित है, मतलब प्रकृति से संबंधित है। ये पेड़ पौधा है, ये जो है आपका आपका क्लाउड है, ये फूल है, जबकि ये रुपया पैसा है ना, तो ये सबसे अलग हो गया। ये अगर आप देखोगे ऑप्शन नंबर थ्री में बेटा देखो तो पाँच और चार मिला करके नौ हो रहा है, छः और चार मिला करके दस हो रहा है, सात और आठ मिला, सात एक मिला करके आठ हो रहा है, लेकिन छः चार मिला करके यहाँ दस होना चाहिए जबकि नौ हो रहा है, तो ये अलग है ना, ये दोनों जोड़ करके बीच वाला आना चाहिए। बात मेरी समझ रहे हो बेटा? लेकिन इसमें अलग है ऑप्शन नंबर वन में, इसीलिए ऑप्शन ए अलग हो गया अपना। नेक्स्ट देखो ये वाला अगर देखो आप तो इसमें आप सभी देखो कि इसमें मेरे ख्याल से कुछ ऐसा होना चाहिए, बराबर बराबर भागों में चीज़ें बटी हुई हैं। इसमें देखो दो बराबर भागों में, एक दो बराबर भागों में ये चीज़ बटी हुई है। अगर सेकेंड ऑप्शन में देखें तो इसमें भी देखो चार बराबर भागों में ये चीज़ बटी हुई है। इसमें देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बराबर भागों में, इक्वल पार्ट्स में ये चीज़ें बटी हुई हैं बराबर भाग में। लेकिन ऑप्शन नंबर डी में अगर हम देखें तो ये दोनों तो बराबर हैं, लेकिन ये तीसरा चौथा अलग है, है ना, तो बराबर पार्ट्स में नहीं बटे हुए हैं, तो डी ऑप्शन ही अपना करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको बता दूं बेटा कि अगर आप 2023 की तैयारी कर रहे हो तो ये अर्जुन बैच आप सभी के लिए है, लेकिन अगर आप 2024 की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए है हमारा अल्फा बैचेस। अब देखो अर्जुन बैच का प्राइस बिल्कुल ही कम आप सभी के लिए है, दो हज़ार रुपये के अंदर अंदर आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, video lectures, exercise material, chapter का टेस्ट मिलेगा, टेलीग्राम ग्रुप आपके लिए डेडिकेटेड मिलेगा जहां पे आप बातें कर सकते हो, मतलब डिस्कशन कर सकते हो, अपने क्वेश्चंस को लेकर के आपको सॉल्यूशन दिया जाएगा।
50 मॉडल पेपर की सीरीज इसने भैया तहलका मचा दिया था पिछले जो एग्जाम हुआ था JNVST का, उसमें बहुत ही बड़ा रोल, बहुत ही हेल्पफुल था ये। तो आप सभी 50 मॉडल पेपर की सीरीज विद वीडियो सॉल्यूशन के साथ है जो आप ले सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करना उसमें मिल जाएगा। मॉक टेस्ट भी है JNVST के लिए, ये मॉक टेस्ट बहुत ही हेल्पफुल होते हैं आप सभी के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो बेटा इन मॉक टेस्ट में जरूर से एनरोल करें आप, अगर आप अच्छा सक्सेस अपना चाहते हैं, नवोदय विद्यालय का एंट्रेंस एग्जाम निकालना चाहते हैं तो, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है six two six zero three double eight three six one, तो इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं। कैसे आपको इनरोल करना है, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करना है, उसमें सारी चीज़ें मिल जाएगी। अगले साल की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा नवोदय अल्फा बैच है जो कि दो हज़ार रुपये के अंदर अट्ठारह महीने के वैलिडिटी के साथ सेम फीचर्स के साथ सैनिक अल्फा बैच है हमारा। अगर आप A I double S double E यानी कि sainik school की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो। इसके अलावा सैनिक का मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है। तो everything is available in Drona school app. जाइए द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड कीजिए एंड वहां से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। चलो सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, यानी कि सेकंड पार्ट पे। ये सिमिलर फिगर का क्वेश्चन है बेटा। क्या लिखा हुआ है कि प्रश्न संख्या पांच से आठ में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है, दाईं ओर ए बी सी डी से चिन्हित चार उत्तर दिए गए हैं। उत्तर चित्रों में से चित्रों उत्तर, उत्तर चित्रों से प्रश्न चित्रों के समरूप चित्र को चुने तथा उत्तर को दर्शाने के लिए ओएमआर शीट भरें, ठीक है। यानी आपको सिमिलर फिगर चुनना है, इसके हूबहू इसके जैसा बिल्कुल समरूप कौन सा है ये आपको देखना है। देखो कौन सा है इसमें से, ये तो भाई बहुत ऐसे पतला सा है ना, तो ये खत्म हो गया, ठीक है। ये सी और डी में हमें चूज करना है अभी, तो सी और डी में यहाँ पे देखो ये नीचे इस तरह का पड़ा हुआ है, तो यहाँ भी इस तरह का रहेगा, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा। इसी तरीके से अगर हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें तो इसमें देखो कौन सा दिख रहा है भाई, ये तो सीधा ही गलत है, इसमें एक छोटू सा है तो ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर ए बचा, ऑप्शन नंबर सी बचा हमारे पास, तो इन दोनों में से अगर हम देखें तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही देख दिख रहा है बेटा। यहाँ पे देखो ये कट नहीं रहा, यहाँ पे आकर के इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, देखो यहाँ पे आकर के ये इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, जबकि यहाँ देखो यहाँ से ये एक कटिंग बन रहा है जो कि ऑप्शन नंबर ए में हमारा अवेलेबल है। सो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। अगर मैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलूं बेटा तो आसान सी बात है, इसमें एक लाइन नहीं है तो ये खत्म हो गया। इसके बाद अगर मैं ऑप्शन नंबर ए की बात करूं तो सर्कल यहाँ पे है, जबकि सर्कल यहाँ पे ऊपर होना चाहिए, तो ये भी खत्म हो गया। ए और सी तो गए भैया काम से, बी एंड डी बचा, डी का मुंह कुछ ज्यादा ही ऊपर है देखो, जबकि हमें थोड़ा सा ऐसा गिरा हुआ चाहिए, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर हम लास्ट वाला क्वेश्चन देखें इस पार्ट का, यानी कि क्वेश्चन नंबर एट आप देखो तो क्वेश्चन नंबर एट में सीधा सीधा बी ऑप्शन दिख रहा है, कोई कहने की बात ही नहीं है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखो इसमें पैटर्न आपको पूरा करना है। क्या करना है, प्रश्न संख्या नौ से बारह में बाईं ओर एक प्रश्न दिया गया है इधर, और इसमें क्या पैटर्न आएगा यही आपको पूरा करना है, सिंपल, ठीक है। देखो कैसे पूरा करेंगे, सिंपल सी बात है बेटा कि सभी में आप देखो तो इस तरीके का दो पंखुड़ियां दिख रही हैं इस तरीके की, तो यहाँ भी इस तरीके से दो पंखुड़ियां ऐसे आपको दिखेंगी, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें देखो ये इसका मुंह इधर की तरफ है, इसका मुंह इधर की तरफ है, इसका मुंह इधर की तरफ है, तो इसका मुंह इधर की तरफ ऐसे होना चाहिए, तभी तो पैटर्न बनेगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर बी में सिर्फ हमारा ऐसा है, बाकी किसी में नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो बेटा, यहाँ पे जो है ये आपको यहाँ से एक लाइन खींचनी पड़ेगी, फिर इसको कंप्लीट करना पड़ेगा और फिर जो है इस तरीके से बनेगा हमारा। तो ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, डी सही दिख रहा है, बोलो। हाँ जी बिल्कुल, डी ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन दिख रहा है, जो कि इसकी तरह बन रहा है, बाकी सभी ऑप्शन अलग हैं। इसमें अगर हम देखें बेटा तो देखो यहाँ पे ये इधर है और ये इधर की तरफ है, तो ये वाला और ये वाला दोनों सिमिलर है, बिल्कुल समान है। तो उसी तरह से ये वाला और यहाँ पे ये वाला बिल्कुल समान होगा कि नहीं, है ना। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का बनेगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, चलो इसमें देखो सीरीज आपको कंप्लीट करनी है। थोड़ा मैं तेज चल रहा हूँ, अगर आपको लगे कि बहुत तेज हो रहा है ना तो आपको यूट्यूब में ऑप्शन होता है धीरे करने का, तो आप धीरे कर सकते हो, स्पीड को धीरे कर सकते हो। ठीक है, देखो बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। यहाँ पे देखो यहाँ क्या सीरीज फॉलो हो रही है वो आपको देखना है। एक बार आप जरा पढ़ लो, निर्देश पढ़ लो। लिखा हुआ है कि तेरह से सोलह में ऊपर की तरफ तीन प्रश्न चित्र दर्शाए गए हैं और चौथे चित्र में प्रश्न चिन्ह दिया गया है, मतलब ये सीरीज में आगे बढ़ रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, तो अगर इसमें हमें सीरीज का पता लगाना है तो देखो बेटा हो क्या रहा है, ये जो लाइन है ना, ये एक स्क्वायर है पहले तो, ये जो लाइन है वो कट करके दो भागों में बट गया है, इधर आ गया। ठीक है, यहाँ एक स्क्वायर है, ये जो लाइन है वो कट करके चार भागों में बढ़ जाएगा, चूंकि यहाँ पे दो लाइन है तो चार भाग में बढ़ जाएगा, चार पार्ट्स में बढ़ जाएगा। लेकिन सी या डी ऑप्शन कौन सा होगा बताओ। ये लाइन तिरछा आ रहा है तो ये कट करके यहाँ आ गया है, तो ये सीधी सीधी लाइन है तो कट करके कोने पे जाएगा ना बेटा। जो तिरछा है वो सीधा सीधा आ रहा है और जो सीधा सीधा है वो तिरछा चला जाएगा इस तरीके से कोने पे। ठीक है, तो ये कोने पे हमारा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें बेटा, तो इसमें क्या आपको सही दिख रहा है, देखो मैं बताता हूं आपको। आ, दो दूना चार दूना आठ, तीन थ्री नौ, हाँ इसमें क्या है ना कि वन का क्यूब प्लस वन, टू का क्यूब प्लस टू, थ्री का क्यूब प्लस थ्री, वन का क्यूब कितना हुआ वन प्लस वन बराबर टू हो गया, टू का क्यूब आठ प्लस दो बराबर दस हो गया, तीन का क्यूब सत्ताईस प्लस तीन बराबर तीस हो गया। तो उसी तरह से चार का क्यूब प्लस चार, चार चौके सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ प्लस चार मिल करके बेटा हो जाएगा सिक्सटी एट। बात समझ में आ रही है? तो सिक्सटी एट हमारा आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चलते हैं। यहां देखो ये आपका प्लस यहाँ है, गुणा हो गया, प्लस यहाँ हो गया, तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे कोई एक लेटर है, एक सिंबल आ गया, एक कोई लेटर आ गया, तो कोई एक और सिंबल आएगा, मतलब कोई अक्षर तो नहीं होगा, तो डी नहीं होगा, ए नहीं होगा, खत्म बात हो गई, ठीक है। ये दोनों तो खत्म हो गए। बाकी ये प्लस है, ये गुणा है, ये प्लस है, तो यहाँ भी गुणा आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो गया। सिंपल लॉजिक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखो बेटा, इसको आपका ये होमवर्क है, मतलब आपको इसको कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बताना है। चलो बेटा आप सभी लोग लिख करके बताओगे कि गुरुजी 16 का आंसर जो है, जो भी आपका होगा वो ए बी सी डी कुछ भी आपका आंसर में लिख देना, लिख देना वाह गुरुजी मजा आ गया, लिख देना बेटा गुरुजी मजा आ गया, ठीक है, लिख देना ये कमेंट सेक्शन में लिख देना। चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। इसमें देखो बेटा ये रिलेशन वाले क्वेश्चन है, मतलब एनालॉजी इनको बोलते हैं। अगर मैं इंग्लिश में कहूं तो these are called analogy questions, है ना, एनालॉजी के क्वेश्चंस होते हैं ये। इसमें क्या होता है कि ये जो दोनों, इन दोनों में जो संबंध है ना, वही रिलेशन इन दोनों में आगे होने वाला है। बात समझ रहे हो, वही रिलेशन इन दोनों में आगे होने वाला है। तो इनमें क्या संबंध है जरा देखो बेटा, इनमें रिलेशन क्या है। देखो ये जो चार पार्ट्स बने हुए हैं अंदर, तो वही चार पार्ट्स बाहर खुल गए, ठीक है। तो ये जो चार पार्ट्स अंदर बन रहे हैं वही चार भाग बाहर भी खुल जाएंगे, यानी कि ये कुछ इस तरीके से बनेगा, ऐसा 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 और ऐसा। जो अंदर के चार पार्ट हैं वो बाहर की तरफ निकल जा रहे हैं, तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अच्छा question, this is very very important question बेटा, आप इसको मार्क डाउन कर सकते हो। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 देखो, जो संबंध हमारी पृथ्वी माता का अर्थ का मून से है वही सूरज का किससे है। देखो हमारी, आपको पता होगा बेटा कि हमारा सौर मंडल है, सौर मंडल यानी कि उसको हम लोग सोलर सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। और ये जो सोलर सिस्टम में हमारा बीच में तो सूरज है, बाकी बहुत सारे ग्रह इसके सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। बात समझ रहे हो? तो जिस तरीके से हमारी जो अर्थ है, पृथ्वी है, सॉरी, जिस तरीके से जो मून है, चंद्रमा है, वो हमारे सूरज का चक्कर लगाता है, उसी तरह से, उसी तरह से बेटा हमारा, हमारी जो अर्थ है, हम, हमारी जो पृथ्वी है वो सूरज का चक्कर लगाती है, है ना। जो चंद्रमा है वो पृथ्वी का चक्कर लगाती है, लगाता है। तो जो हमारी पृथ्वी है वो सूरज का चक्कर लगाती है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अर्थ मतलब ये पृथ्वी। ये अच्छा क्वेश्चन भाई साहब, बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन डाल रखे हैं हमने। आ जाओ बेटा क्वेश्चन नंबर 19 अगर हम करें तो यहां पे देखो क्या हो रहा है कि ये जो चीज है ना, ये क लिखा हुआ है, आप देखो कि ये 180 डिग्री ऐसे रोटेट हो जा रहा है, ऐसे घूम जा रहा है 180 डिग्री, तब जाकर के ये हमें मिल रहा है, ठीक है। तो ये भी अगर 180 डिग्री ऐसे हम लोग रोटेट करें बेटा तो ये कुछ ऐसा नहीं बन जाएगा, बोलो ये ऐसा रोटेट हो जाएगा तो इस तरीके का नहीं बन जाएगा, बोलो, है ना। 180 डिग्री रोटेट हो रहा है, देख रहे हो आप कैसे रोटेट हो रहा है, इस तरीके से 180 डिग्री रोटेट हो जाएगा, तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन बनेगा हमारा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ये वाला देखो, इसमें क्या हो रहा है जरा बात समझना, दो चीजें हैं, ये चीज एक अंदर है और एक चीज ये बाहर है, ठीक। तो अंदर वाली चीज बाहर आ जा रही है, यानी सर्कल बाहर आ गया है ना, और जो बाहर की चीज है वो रोटेट होकर के अंदर आ जा रही है इस तरीके से, देखो। तो उसी तरीके से अगर हम इसमें देखें तो अंदर वाली चीज तो बेटा बाहर चली जाएगी, यानी ये जो स्क्वायर है वो बाहर चला जाएगा, ये बात मान रहे हो। और बाहर सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें स्क्वायर जो है बाहर गया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। तो और कुछ हमें देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी है ना। तो ये हमने बेटा शॉर्ट ट्रिक लगा लिया कि हमने किया क्या कि जो चीज अंदर है वो बाहर जा रही है, तो सिर्फ एक चीज को हमने टारगेट किया कि भाई क्या बाहर जा रहा है, तो हमने देखा भाई स्क्वायर बाहर जा रहा है, ऑप्शन नंबर डी में ही ये ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट देखते हैं। इसमें क्या करना है बेटा, एक ज्यामितीय चित्र यानी कि ज्योमेट्रिकल फिगर आपके पास दी गई, दिया गया है, ज्योमेट्रिकल फिगर, ठीक है। ये ज्योमेट्रिकल फिगर क्या क्या हो सकता है, ये ट्रायंगल हो सकता है, ये चतुर्भुज हो सकता है, ये आपका सर्कल हो सकता है, ये रेक्टेंगल हो सकता है, ये पंचभुज हो सकता है। तो ये सारे ज्योमेट्रिकल फिगर्स हैं। इन ज्योमेट्रिकल फिगर्स में आपको बताना है कि कौन सा पार्ट इसमें फिट हो जाएगा। जो ये कटा हुआ पार्ट आपको दिख रहा है ना, ये कटा हुआ फिगर, इसमें कौन सा फिगर फिट हो जाएगा वो बताना है आपको। सबसे पहली बात तो ये देखो बेटा, हम लोग एलिमिनेट करते हैं। एलिमिनेट कहने का मतलब ये हुआ कि जो ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकता है उसको रिजेक्ट करते हैं। कौन सा नहीं हो सकता बिल्कुल भी, ये तिरछा है यहाँ पे तो बिल्कुल नहीं हो सकता जी, रिजेक्ट करते हैं। ये भी तिरछा है यहाँ पे देखो इस तरीके से, तो ये भी रिजेक्ट हो गया। बी और डी तो रिजेक्ट हो गया, ए एंड डी हमारे पास बचा हुआ है। अगर ए में आप देखो तो यहाँ पे इस तरह का पैटर्न बन रहा है, बट यहां देखो, यहां यहां कुछ इस तरह का पैटर्न बनेगा ना, कुछ इस तरह का पैटर्न ऐसा, तो वो सिर्फ आपको दिख रहा है सी ऑप्शन में। देखो यहां पे सी ऑप्शन में, ठीक है, तो सी ऑप्शन ही इसमें जाकर के फिट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे तो ये तो रिजेक्ट हो जा रहा है, चूंकि ये तिरछा है तो ये रिजेक्ट हो गया। इतनी बड़ी नोक हमें नहीं चाहिए, जो ऑप्शन नंबर बी में ये दिया हुआ इतनी लंबी सी नोक वो नहीं चाहिए हमको, ये भी रिजेक्ट हो गया। उसके बाद अगर हम देखें इसमें ऑप्शन नंबर सी में, तो सी हो सकता है बिल्कुल, ए और बी तो रिजेक्ट हो गया, डी वाला ये बहुत बड़ा है, चौड़ा है, तो ये भी खत्म हो गया। सी ऑप्शन इसमें फिट हो सकता है, हाँ जी, चूंकि ये जो कोना है वो इसमें जाकर के फिट होगा, तो सी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का देखो, यहां पे देखो ये जो है कर्व है तो ये हो नहीं सकता है। बाकी ए बी एंड डी जो ऑप्शंस हुए हमारे पास उनको चेक करते हैं। देखो बेटा, अगर यहां पे मैं फिट करने की बात करूं, ये अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। यहां पे अगर मैं फिट करने की कोशिश करता हूं यहां पर, ठीक है, तो यहाँ पे एक बड़ी सी लाइन फिट होगी। ये देखो, ये बहुत छोटे छोटे हैं, ये फिट नहीं होगा, ये भी फिट नहीं होगा, यहाँ पे कर्व है तो भाई ये भी नहीं होगा, तो ए बी सी तो रिजेक्ट ही हो गए। लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं कि डी ने भाई मुंह फुलाया हुआ है, उल्टा मुंह करके बैठा हुआ है इधर, तो क्या ये फिट हो सकता है? बिल्कुल बेटा ये फिट होगा। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। इसको आपको रोटेट कर लेना है, मतलब इसको आपको घुमा लेना है, ये पार्ट इधर कर देना है, ये इधर कर देना है, ये चीज। तो जब घुमा करके फिट करोगे तो यही ऑप्शन नंबर इसमें फिट हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सो मार्क इट डाउन, अच्छे से कॉपी में लिख लो, ठीक है बेटा, इसको कॉपी में लिख लो या फिर बना लो, जो भी करो, but you should note this as, mark this as important question, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर 24 ये देखो, क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, यहाँ पे आपको फिट करना है। तो भाई ऑप्शन नंबर डी तो सीधा सीधा रिजेक्ट दिख रहा है, क्योंकि ये इसमें जगह ही नहीं है फिट करने की। ऑप्शन नंबर ए बचा, बी बचा एंड सी बचा अपने पास। तो अगर इसकी बात करी जाए बेटा तो ए बी एंड सी में देखें अगर हम, तो ये हमें कोना चाहिए, कॉर्नर चाहिए, जबकि इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है। देखो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, इसको सी ऑप्शन को अगर तुम रोटेट करके घुमा करके अगर फिट करोगे, रोटेट करोगे अगर, तो जाके फिट हो जाएगा। तो इसको घुमा करके फिट कर लो, घुमा करके मतलब ये जो कोना है वो इस कोने में फिट हो जाएगा, तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दर्पण प्रतिबिंब यानी कि मिरर इमेज वाला क्वेश्चन आ गया बेटा। मिरर गलत लिख दिया क्या मैंने स्पेलिंग, मिरर इमेज वाला क्वेश्चन हमारा आ गया, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, ठीक है। इसमें क्या करना है आपको, जो जो ये लाइन दिख रही है ना बेटा, ये वाली लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये जो लाइन है, इसको आपको शीशा मानना है, मतलब दर्पण मानना है, मतलब मिरर मानना है, ठीक है। और इसी में देख करके आपको बताना है कि ये फिगर मिरर में कैसा दिखेगा, ठीक है, कैसा दिखेगा देखते हैं एक बार। जैसे देखो बेटा, ये लाइन इधर है तो मिरर में ये लाइन ऐसी बनेगी, ऐसी लाइन बनेगी, और ऐसी ही लाइन हमें खोजनी है। तो ऐसी लाइन बेटा सिर्फ एक ही ऑप्शन में है। <laughs> एक मिनट, एक मिनट रुकना, नहीं, ऐसी लाइन हमारे पास तीन ऑप्शन में है, ये, ये और ये। ये वाली लाइन तो ऐसी है ना, तो ये खत्म हो गया। नाउ अब देखो बेटा, अब मेरी बात सुनना ध्यान से, यहां पे एक लाइन तो ऐसी बनेगी, रुक जाना जरा, ये लाइन तो ऐसी बनेगी, बाकी जो तराजू होगा वो कुछ ऐसा यहाँ पे और कुछ ऐसा यहाँ पे, ये तराजू बनेगा, लाइन ऐसी और दोनों तराजू ऊपर इस तरीके से बनेंगे। लेकिन ऑप्शन नंबर ए में तराजू नीचे है तो खत्म हो गया। अब हमारे पास बी बचा और सी बचा, इसमें देखते हैं। देखो ये जो चीज़ है वो इस तरीके से अलाइंड है, इस तरीके से झुकी हुई है, तो शीशे में इस तरीके से झुकी हुई होगी, है ना, उल्टा हो जाएगा शीशे में, इस तरीके से झुकी हुई है, देखो इस तरीके से, इस तरीके से शीशे में झुका हुआ होगा, और फिर ये लाइन ऐसी होगी, तो कुछ इस तरीके का झुका हुआ हमें चाहिए। ऑप्शन नंबर बी में तो ऐसा है, जबकि हमें ऐसा झुका हुआ चाहिए था, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी बेटा, इसको देख लेना तुम।
इसमें जरा देखते हैं, इसमें देखो ये जो टेलीफोन है, ये ऐसा टेलीफोन है, वो हमारा अगर हम लोग इसमें टेलीफोन बनाएं तो वो टेलीफोन कुछ इस तरीके का बनेगा। ये देखो कुछ इस तरीके, एक मिनट रुकना, कुछ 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 इस तरीके का वो टेलीफोन बनेगा हमारा, ठीक है, ऐसा टेलीफोन। तो ऐसा टेलीफोन सिर्फ हम देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर डी में अवेलेबल है, बाकी किसी में नहीं है, तो इसलिए हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलें, चलो यहां देखो बेटा, ये जो चीज़ है ये आप देखो कि यहाँ पे इस तरीके से ऐसे झुकी हुई है ये आकृति इस तरीके से, फिर ये इधर की तरफ ऐसे झुकी हुई होगी, ठीक है, ऐसे हमें चाहिए। तो ऐसे किस ऑप्शन में है? ऐसे ऐसा हमारा ऑप्शन नंबर ए में तो नहीं है जी, बी में हो सकता है, सी में भी नहीं है, ठीक है। तो जो नहीं है बेटा उनको काटते हुए चलते हैं। ए में नहीं है और हमारे पास किस में नहीं है, सी में भी नहीं है, हमारा हो सकता है ऑप्शन डी या फिर बी हो सकता है। तो देखते हैं कि कौन सा सही ऑप्शन होगा। देखना जरा ध्यान से देखना बेटा, बात ध्यान से सुनना, रुक जाओ आप, सबसे पहले मुझे इसको डिलीट कर लेने दो, एक मिनट, ठीक है। देखो बी या फिर डी हो सकता है हमारा ऑप्शन। तो अगर हम देखें बेटा तो ये वाले जो चीज़ है ना, ये ये जो चीज़ है वो कुछ इस तरह से ऐसे बनेगी इधर की तरफ, ठीक है, कुछ इधर की तरफ बनेगी, इधर की तरफ ऐसे बनेगी। तो इधर की तरफ सिर्फ ऑप्शन हमारा बी में दिख रहा है इधर, तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखो आसान सी बात है बेटा, ये मिरर ध्यान से आपको देखना है कि मिरर है किधर, मिरर इधर है ना, तो इसका मुंह इधर है, तो मिरर में इसका मुंह कुछ इधर इस तरीके से इधर हो जाएगा ऐसे, है ना, इधर की तरफ मुंह हो जाएगा। तो इधर की तरफ मुंह सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर बात है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question, question number twenty nine, paper folding वाला क्वेश्चन आ गया बेटा। पेपर फोल्डिंग का क्वेश्चन ध्यान से देखना, मेरी बात सुनना। पेपर फोल्डिंग में आपको क्या करना होता है, देखो इसमें ऑप्शंस जो दिए गए हैं आपके, ये ऑप्शन यहां से मुड़ा है, फिर यहां से मुड़ा है, फिर उसके बाद हमने एक कटिंग लगा दी है यहां पे। तो जो कटिंग हमने यहां पर लगाई है वो देखो, वो कटिंग कुछ इस तरीके से इधर भी आ जाएगी। एक मिनट रुकना रुकना रुकना, ये थोड़ा मैंने गलत कर दिया क्या, ठीक है। यहां से कुछ इस तरीके की कटिंग इधर भी आ जाएगी और कुछ इस तरीके की कटिंग जो है आपकी इधर भी आ जाएगी और इस तरीके की कटिंग इधर भी आ जाएगी। तो चारों तरफ वो कटिंग आ जाएगी, चूंकि हमने एक तरफ काटा है तो वो कटिंग चारों तरफ आ जाएगी। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखो, ये देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी, यहाँ पे पेपर को हमने यहाँ से फोल्ड किया है, जस्ट गिव ए मिनट, यहाँ से फोल्ड किया है, फिर यहाँ और यहाँ से फोल्ड किया है, हमने कटिंग लगा दी। तो बेटा ये जो कटिंग है, जब यहाँ से पेपर खुलेगा तो वो यहाँ भी आ जाएगी, मतलब एक कटिंग ऊपर एक कटिंग नीचे की तरफ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, जबकि ये जो कटिंग है ये पूरा यहाँ पे स्क्वायर बन जाएगा और यहाँ पे भी स्क्वायर, तो डी ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। भाई सी क्यों नहीं सही होगा, क्योंकि ऊपर हमारा कोना आना चाहिए, देखो ऊपर हमारा कॉर्नर आना चाहिए, तो सी में तो ऊपर कॉर्नर नहीं है, ऊपर फ्लैट है, कॉर्नर हमारा डी में है, इसीलिए डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
आ जाओ भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे चलते हैं। ये देखो बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ये यहाँ से हमने फोल्ड कर दिया है और ऊपर से हमें नीचे फोल्ड कर दिया है हमने, ठीक है। तो जब ऊपर से हमने नीचे फोल्ड किया तो ध्यान से मेरी बात सुनो कि ये जो फोल्डिंग है नीचे तक यहाँ पे आई होगी और यहाँ से हमने काट दिया, तो जब वापस ये फोल्डिंग ऊपर जाएगी तो ये कटी हुई जाएगी ना, ऊपर ऊपर ये फोल्डिंग कटी हुई जाएगी, यहाँ पे ये पार्ट कटा हुआ रहेगा, है कि नहीं? ये पार्ट बेटा ऊपर कटा हुआ रहेगा और नीचे आप समझो ये कुछ इस तरीके का बनेगा नीचे और ऊपर ये कटा हुआ फोल्डिंग जाएगा, तो कुछ इस तरीके का हमारा ऑप्शन बनेगा बी ऑप्शन। ये जब हम यहाँ से फोल्ड कर रहे हैं ना और नीचे कटिंग काट रहे हैं, तो समझो ये ऊपर से जो नीचे आया हुआ है वो भी तो कट जाएगा ना, तो ऊपर एक कटा हुआ पार्ट हमें मिलेगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखो, थर्टी टू में क्या है, ध्यान से सुनना मेरी बात। देखो यहां से हमने फोल्ड किया, यहां से फिर फोल्ड कर दिया है, फिर ये जो चीज़ है ये सर्कल है, वो सर्कल हमने काट दिया है, तो ये सर्कल यहां भी आ जाएगा, यहां भी, यहां भी, यहां भी, तो चारों तरफ हमारा सर्कल आ जाएगा। और बीच में जो कटिंग है हमारी वो कुछ इस तरीके की कटिंग आ जाएगी, है ना, बीच में बेटा कुछ इस तरीके की कटिंग आ जाएगी। तो चारों तरफ सर्कल और बीच में कुछ इस तरीके की कटिंग जब आएगी तो वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, है कि नहीं, ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन पे चलें, चलो आठ क्वेश्चन बचे हैं मेंटल एबिलिटी के। इसमें क्या करना है बेटा, स्पेस विजुअलाइजेशन बोलते हैं इसको इंग्लिश में, स्पेस विजुअलाइजेशन, और हिंदी में बोल देते हैं आकृति निर्माण। क्या हम कर रहे हैं इसमें, आकृतियों को बना रहे हैं। जैसे देखो हम क्या कर रहे हैं बेटा, इसमें जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ना, ऑप्शन में जो फिगर्स दिए हुए हैं इनको जोड़ करके हम बताएंगे कि कौन सा मिलेगा हमें। तो देखो दो सर्कल और एक एक डमरू तरह का कुछ है, तो ये बी वाला ऑप्शन, दोनों को जोड़ा, बीच में ये ब्रिज लगा दिया, तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया यहाँ पे। सबसे अच्छी ट्रिक आपको बताऊं इसमें क्या करनी होती है आपको, आपको नंबर्स गिन लेने होते हैं। जैसे ये एक दो एक दो और तीन है, तो तीन इसमें भी होना चाहिए, जिसमें चार हुआ वो ऑप्शन तो सीधा ही खत्म हो गया, ठीक है। जैसे ये ट्रिक इसमें हमारी काम कर जाएगी थर्टी फर्स्ट वार, इसका आप आंसर बताओगे कमेंट सेक्शन में लिख करके, कमान बेटा चलो ठीक है, कमेंट में लिख करके इसका आप लोग सभी लोग आंसर बताओगे क्या होगा। बाकी अगर मैं थर्टी फाइव की बात करूं तो आप इसमें देखो थर्टी फाइव में क्या हो रहा है कि वन टू थ्री एंड फोर हमारे पास है, तो चार ऑप्शंस यहाँ पे वन टू थ्री एंड फोर है हमारे पास बेटा। तो ये चार किसमें है, एक दो तीन है, तो खत्म जी गया, टाटा बाय बाय। बाकी बी सी और डी में चार ऑप्शंस बच रहे हैं हमारे पास। तो ध्यान से देखना कि ये जो छोटू वाला पार्ट है ऑप्शन नंबर डी में, ये वाला पार्ट, ऐसा ट्रायंगल हमें कहीं भी नहीं मिल रहा है, तो ये भी खत्म हो गया, ठीक है। अब हमारे पास बचा बी और सी, ये दोनों ऑप्शंस हमारे पास बचे हुए हैं, ठीक है। इसमें देखो, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है, ध्यान से देखो कि ये दो हमारे पास इस तरीके के हैं और दो छोटे छोटे ट्रायंगल हैं हमारे पास। तो जो दो छोटे छोटे ट्रायंगल है वो तो यहाँ आ गए और ये दोनों चीज़ें भी हमारी यहाँ आकर के मिल जा रही हैं, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 36 देखो, इसमें देखो बेटा फिर से वही ट्रिक अपनाओ कि 1 2 3 4 है यहाँ पे, है ना, और यहाँ पे कितने हैं, 1 2 3 है, तो ये खत्म हो गया, 1 2 3 है, खत्म हो गया। हमें 4 चाहिए, हमें 4 चाहिए। ये देखो बड़ा सा रेक्टेंगल है, जबकि सी में एक छोटा सा रेक्टेंगल है। ये दोनों तो पहले ही खत्म हो गए थे, सी में छोटा सा रेक्टेंगल है तो ये भी खत्म हो गया। ए ऑप्शन हमारा बचा एंड जो कि करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। देखो बेटा इसमें छिपम छिपाई का खेल खेलना है। क्या खेलना है यार, छिपम छिपाई का खेल, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, एम्बेडेड फिगर ढूंढना है, ठीक है। एम्बेडेड फिगर मतलब छिपी हुई आकृति, एम्बेडेड फिगर मतलब छिपी हुई आकृति आपको ढूंढनी है। देखो क्या है कि ये फिगर जो है बेटा, ये वाला फिगर जो है ये कहाँ पे छिपा हुआ है, इसमें यही आपको देखना है, ठीक है। कहाँ पे छिपा हुआ है, देखो कहाँ पे छिपा हुआ है। आप ध्यान से देखोगे तो आपको मिल जाएगा कि इस वाले ऑप्शन में, डी वाले ऑप्शन में यहाँ पे ये छिपा हुआ है। ऐसे देखो 1 2 3 4, ये यहाँ पे छिपा हुआ दिख रहा है आपको डी ऑप्शन में, तो ये सही ऑप्शन अपना हो जाएगा। यहाँ अगर हम देखें, इसकी बात करें तो ऊपर एक कैप इस तरह का चाहिए, तो इस तरीके का कैप किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर हमारा दिख रहा है सी में, ऐसा कैप देखने को मिल रहा है, तो यही हमारा ऑप्शन सही हो गया। एक ट्रायंगल और एक इस तरीके से यहाँ छिपा हुआ है, देखो इसके अंदर। अगर हम इसकी बात करें बेटा तो सीधा सीधा दिख रहा है कि ऐसा दो कर्व चाहिए, तो दो कर्व ऐसा ऊपर मिल गया, ऑप्शन नंबर डी में हमारा ये करेक्ट ऑप्शन हो गया, ये मिल गया। क्वेश्चन नंबर 40, ये देखो ऐसा तीर हमें चाहिए ना, एरो चाहिए, ऐसा एरो चाहिए, तो ऑप्शन नंबर ए में मुझे दिख रहा है ये वाला एरो, ठीक है, ये वाला एरो दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए में। चलो तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। चलो बेटा इस तरीके से हमने मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। अब हमारे पास बचा है ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ये मैथमेटिक्स का दूसरा मतलब पार्ट है, और फिर जो है हमारे पास ये अनुच्छेद यानी कि भाषा के लैंग्वेज के क्वेश्चंस बचे हुए हैं। देखो बहुत ही मेहनत आपके लिए करके बेटा बैकग्राउंड में इस वीडियो को हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं, आप सभी के लिए बना रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, तो आपका भी एक फ़र्ज बनता है बेटा कि कम से कम इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है तो, चूंकि हम लोग लगातार JNVST यानी कि जवाहर नवोदय विद्यालय सिलेक्शन टेस्ट और A I double S double E यानी कि all India Sainik school entrance examination से रिलेटेड वीडियोस एंड गाइडेंस आपको देते रहते हैं, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से फटाक से, ताकि आप सभी बच्चे जुड़ करके तैयारी कर पाएँ इसकी। बेटा इस वीडियो का टारगेट है, लास्ट वीडियो के लास्ट में मैं बोल रहा हूँ, इस वीडियो का टारगेट है 100 के व्यूज़। तो अगर 1 लाख व्यूज़ चले जाते हैं तो इसका नेक्स्ट पार्ट यानी कि जो मैथमेटिक्स है वो मैं अपलोड करने वाला हूं। तो आप सभी अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि कम से कम ये हमारा टारगेट पूरा हो पाए और हम आप सभी के लिए और भी वीडियोस ला पाएँ। देखो जैसे ही हमारा ये टारगेट कंप्लीट हो जाता है वैसे ही नेक्स्ट आपके लिए पेपर आ जाएगा। नेक्स्ट पेपर जो है वो आपके लिए आ जाएगा और इसका अगला पार्ट भी आ जाएगा। जैसे टारगेट कंप्लीट होता है अगला पार्ट आएगा। और अगर आप लोग टारगेट कंप्लीट करते हुए चले तो नेक्स्ट पेपर जितने बार टारगेट कंप्लीट होगा हम लोग लगातार जो आपका एग्जाम है ना उनतीस अप्रैल को, उससे पहले पहले इतने सारे पेपर्स करा देंगे कि आपको कुछ भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल मस्त एग्जाम में जाओगे और एग्जाम को क्लियर करके आप आ जाओगे, ठीक है, बिल्कुल आसानी से, है ना बेटा। तो आपको इस टारगेट को कंप्लीट करना है, हंड्रेड के का टारगेट है हमारा, हंड्रेड के व्यूज़। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ आप शेयर करो ताकि हम लोग नेक्स्ट पार्ट आपका ला सकें इस वीडियो का, ठीक है। और हम आपके लिए बेटा लेके आएंगे, जरूर से लाएंगे अगर टारगेट पूरा करते हो। चलो बेटा, all the best for the examination, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में।